ट्रेलर हम सब देख ही चुके हैं। इमरजेंसी, आपातकाल, जैसे ये शब्द कानों पर पड़ता है, एक ऐतिहासिक घटना, लोकतंत्र के लिए काला अध्याय, और जब उस सब्जेक्ट पर, उस विषय पर एक फिल्म सामने आ रही है तो यकीनन उसे लेकर मन में बहुत सारे सवाल होना, उसे लेकर समाज में एक डिस्कोर्स होना लाजमी है, स्वाभाविक है। Kangana Ranaut जी आज हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। कंगना जी, सबसे पहले तो आपको शुभकामनाएं मैं दूंगी कि एक इस विषय को आपने चुना फिल्म बनाने के लिए, लेकिन फिर आज ही के वक्त में हम ये देख रहे हैं कि फिल्म के इर्द गिर्द इतने विचार हैं, पॉजिटिव भी हैं, नेगेटिव भी हैं, चर्चा भी है, डिस्कशन भी है, और ऐसा लग रहा है कि फिल्म सेंसर बोर्ड के पास फंस गई है।
Thank you for having me here. मैं आप सब लोगों का यहाँ पर अभिनंदन करती हूँ कि आप लोगों ने मुझे, आप यहाँ मुझे इस मंच पे अमर उजाला ने बुलाया और अपने विचार रखने का मौका दिया। uh, सबसे पहले तो आपने कहा कि इस फिल्म ने जो है बहुत ज़्यादा सारी विचारधाराओं को जो धाराओं को जो है उसका प्रभाव जो है वो शुरू किया है। मुझे तो नहीं ऐसा लग रहा, मुझे तो नहीं लग रहा कोई विचार जो है कोई किसी के साथ में किसी तरह के तर्क वितर्क हो रहे हैं या किसी तरह की जो है डिबेट्स हो रही हैं। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि सिर्फ बंदूकें तनी जा रही हैं और थप्पड़ और मुक्के और लातें मारी जा रही हैं, बाकी मुझे कोई विचारधाराएं तो नहीं दिख रही है, बातें बातें तो मुझे बिल्कुल नहीं सुनाई दे रही हैं। इनफैक्ट सेंसर ने जो है मेरी फिल्म क्लियर कर दी थी और मेरी फिल्म जो है उस पर फोर हिस्टोरियंस जो हैं उनकी उनके मार्गदर्शन के चलते हुए हमने ये फिल्म बनाई है। तो जाहिर सी बात है हम ये फिल्म जो है हमारे संविधान से जुड़ी हुई एक अद्भुत घटना को हमारे पास लाता है और ये हमारे सारे देश का ये एक अधिकार है कि हम देखें, जानें, उसके बारे में बात करें, सोचें, समझें। लेकिन अब फिल्म्स के मात्र तीन चार दिन पहले इस पे बैन लगा देना और किसी तरह की बात ना करना। Let me tell you कि मैंने बहुत सारे ग्रुप्स को जो है स्क्रीनिंग पे इनवाइट किया है, बहुत सारे ग्रुप्स को जो है मैंने ये भी कहा है कि अगर उनको किसी तरह की आपत्ति हो तो हम डेफिनेटली उस चीज़ को कंसीडर करेंगे, उस पे उस पे जो है अपना पक्ष जो है वो रखेंगे और चाहे डॉक्यूमेंटेशन हो, चाहे कहाँ से हमने वो उसका आधार क्या है वो चीज़ को प्रोवाइड कराएंगे, या अगर वो बेसलेस हुआ तो उसको डेफिनेटली निकालेंगे। हमारे साथ एक भी कोई डिबेट नहीं हुई है, ना ही कोई बात हमें कन्वे की गई है। तो अब लगता है इसका नाम मुझे मुझे इसका मनीषा जी मुझे खत्म करने दीजिए।
ठीक है, अ, मैं ये जानना चाहूंगी कंगना जी, मीनाक्षी, मीनाक्षी।
मुझे लगता है इसका नाम अब इमरजेंसी से बदल के मुझे रखना चाहिए no one killed Indira Gandhi.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।